हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं दूरदर्शी के बारे में। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने सूक्ष्मदर्शी के बारे में चर्चा किया था, आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे दूरदर्शी के बारे में। तो गाइस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के पास शेयर करना मत भूलिएगा प्यारे बच्चों। चलिए लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं प्यारे बच्चों। तो दूरदर्शी क्या होता है? दूरदर्शी एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र होता है जिसकी सहायता से दूर स्थित वस्तु को दूर स्थित वस्तु को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है प्यारे बच्चों। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर जी ये लाइन क्यों नहीं बोल रहे हैं कि दूर स्थित वस्तुओं का प्रतिबिंब बड़ा करके देखा जा सकता है। तो प्यारे बच्चों ऐसा नहीं होता। ये जो दूरदर्शी होता है ये वस्तुओं के प्रतिबिंब को बड़ा नहीं करता। अगर आप जान रहे होंगे कि प्रतिबिंब को बड़ा करता है तो ऐसा कुछ भी नहीं होता प्यारे बच्चों। ये केवल क्या करता है, जो वस्तु दूर स्थित होता है उस वस्तुओं के उस वस्तु के द्वारा आपके आंख में जो दर्शन कोण बनता है वो छोटा होता है और उसी दर्शन कोण को ये बढ़ा देता है और उसी दर्शन कोण को बढ़ाकर जिसके कारण वो वस्तु आपको स्पष्ट रूप से क्या होने लगता है, दिखाई पड़ने लगता है। वास्तव में दूरदर्शी वस्तु के प्रतिबिंब को बड़ा नहीं करता प्यारे बच्चों, बल्कि दूर स्थित वस्तुओं के प्रतिबिंब का जो दर्शन कोण बनता रहता है उसी दर्शन कोण को बढ़ा देता है, जिसके कारण वो वस्तु आपको स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ने लगता है। तो वही चीज यहां पर लिखा गया प्यारे बच्चों, यह एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र होता है जिसकी सहायता से दूर स्थित वस्तु को हम देख सकते हैं। खास बात क्या है कि यह वस्तु के प्रतिबिंब को बड़ा नहीं करता, बल्कि दूर स्थित वस्तुओं के प्रतिबिंब का जो दर्शन कोण होता है उसी को ये क्या कर देता है, बढ़ा देता है, जिससे प्रतिबिंब आपको स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ने लगता है। प्यारे बच्चों ध्यान से देना देखना कि ये दो प्रकार का होता है, एक होता है अपवर्ती दूरदर्शी और एक होता है प्यारे बच्चों परावर्ती दूरदर्शी। जो अपवर्तन के प्रक्रिया पर आधारित अपवर्तन प्रक्रिया पर आधारित दूरदर्शी को अपवर्ती दूरदर्शी कहते हैं। यानी अगर हम लिखना चाहें तो ये जो खगोलीय दूरदर्शी होता है प्यारे बच्चों, ये किस प्रक्रिया पर आधारित होता है, अपवर्तन प्रक्रिया पर आधारित। किस पे? अपवर्तन प्रक्रिया पर आधारित। अपवर्तन प्रक्रिया पर आधारित जो दूरदर्शी होता है प्यारे बच्चों उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं अपवर्ती दूरदर्शी, जिसमें खगोलीय दूरदर्शी आपका आता है। और परावर्ती दूरदर्शी कौन होता है, परावर्तन पर आधारित। किस पे प्यारे बच्चों? परावर्तन प्रक्रिया पर आधारित। परावर्तन प्रक्रिया पर आधारित जो दूरदर्शी होता है उसे हम क्या कहते हैं, परावर्ती दूरदर्शी कहते हैं। तो अभी केवल हम फिलहाल बात करेंगे प्यारे बच्चों खगोलीय दूरदर्शी की, जो कि अपवर्ती, जो कि अपवर्तन पे आधारित है, फिर कुछ देर बाद बात करेंगे परावर्ती दूरदर्शी की तरफ। तो प्यारे बच्चों हम देखते हैं कि खगोलीय दूरदर्शी क्या होता है। खगोलीय दूरदर्शी भी एक प्रकार का प्रकाशिक यंत्र होता है जो कि दूर स्थित वस्तु जैसे चंद्रमा, तारे, ग्रह आदि सबके प्रतिबिंब का जो दर्शन कोण होता है वो बड़ा बना देता है, जिससे वस्तु आपको स्पष्ट रूप से क्या होता है, दिखाई पड़ने लगता है। क्या प्यारे बच्चों आप सोचिए, क्या दूरदर्शी जो होता है वो सूर्य जो होता है वो जितना बड़ा है क्या उससे बड़ा होकर के दिखा देगा? ऐसा नहीं होता। केवल क्या होता है कि जब हम दूरदर्शी की सहायता से किसी भी दूर स्थित वस्तु को देखते हैं तो वो दूर स्थित वस्तुओं के जो बनने वाला जो दर्शन कोण होता है उसी दर्शन कोण को बढ़ा देता है, जिसके कारण वो वस्तु आपके निकट और स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ने लगता है। तो केवल वही काम होता है भाई। खगोलीय दूरदर्शी यह एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र होता है जिसकी सहायता से दूर स्थित वस्तु के प्रतिबिंब का दर्शन कोण बड़ा बना दिया जाता है, जिससे वस्तु स्पष्ट रूप से क्या होता है, दिखाई पड़ने लगता है। अब इसकी बनावट क्या होती है, इसकी संरचना क्या होती है प्यारे बच्चों? तो इसमें एक लंबी बेलनकार पाइप होती है, एक लंबी बेलनकार पाइप होती है। बेलनकार पाइप के एक सिरे पर, बेलनकार के बेलनकार पाइप के एक सिरे पर अधिक फोकस दूरी वाला और उच्च द्वारक का एक उत्तल लेंस लगा होता है। उच्च द्वारक मतलब समझिए अधिक द्वारक, अधिक द्वारक मतलब बड़ा द्वारक वाला। प्यारे बच्चों ये देखिए, ये बड़ा द्वारक है, इसका द्वारक क्या है, छोटा है। तो प्यारे बच्चों हम फिर से एक बार बात कर रहे हैं, इसमें एक लंबी बेलनकार पाइप होती है। बेलनकार पाइप के एक सिरे पर, बेलनकार पाइप के एक सिरे पर एक बड़े द्वारक का, बड़े द्वारक का एक उत्तल लेंस लगा होता है, जिसे हम अभिदृश्यक लेंस कहते हैं। प्यारे बच्चों इसकी फोकस दूरी अधिक होती है। आगे उसी बेलनकार पाइप के दूसरे सिरे पर एक छोटी फोकस दूरी का, एक कम फोकस दूरी का और छोटे द्वारक का एक नेत्रिका लेंस लगा होता है प्यारे बच्चों, और इसकी फोकस दूरी कम होती है। साथ में इसी बेलनकार पाइप पे एक दंड चक्र व्यवस्था लगा होता है, जिसकी सहायता से हम दोनों नलियों को आगे या पीछे की तरफ घसका सकते हैं, और साथ में एक क्रॉस तार भी लगा होता है। प्यारे बच्चों क्या आपको संरचना समझ में आ गई, यानी इसकी बनावट क्या होती है? तो एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूं जिससे आपकी सारी डाउटें क्लियर हो जाए। क्या होता है कि इसमें एक लंबी बेलनकार पाइप होती है। बेलनकार पाइप के एक सिरे पर बड़े द्वारक का, बड़े द्वारक का और अधिक फोकस दूरी वाला एक उत्तल लेंस लगा होता है, जिसे हम अभिदृश्यक लेंस कहते हैं प्यारे बच्चों। और उसके दूसरे सिरे पर कम फोकस दूरी के वह छोटे द्वारक का एक उत्तल लेंस लगा होता है, जिसे हम नेत्रिका लेंस कहते हैं प्यारे बच्चों। और उसी में एक दंड चक्र व्यवस्था होता है, जिसकी सहायता से दोनों नलियों को आगे और पीछे क्या किया जाता है, घिसकाया जाता है, और एक क्रॉस तार लगा होता है। तो ये रही इसकी संरचना। अब प्यारे बच्चों जैसे मैंने आपको ये दूरदर्शी दे दिया, तो आप इससे किसी वस्तु को कैसे देखोगे, यानी इसके हम इसको समायोजन कैसे करते हैं? तो इसको समायोजन करने का एक आसान और सरल तरीका होता है प्यारे बच्चों। क्या होता है कि सबसे पहले ध्यान से देखिएगा, अब समायोजन कैसे करते हैं। तो समायोजन करने के लिए सबसे पहला काम होता है, पहला स्टेप होता है प्यारे बच्चों कि ये जो क्रॉस तार आपको दिखाई पड़ रहा है, ये क्रॉस तार नेत्रिका लेंस के मुख्य फोकस पर स्थित हो जाए। यानी हम नेत्रिका लेंस को इस प्रकार आगे और पीछे की तरफ बढ़ाएंगे, इस प्रकार आगे या पीछे की तरफ खिसकाएंगे, जिससे लगा हुआ क्रॉस तार नेत्रिका लेंस के फोकस दूरी पर स्थित हो जाए। इतनी बात समझ आई। फर्स्ट स्टेप में नेत्रिका लेंस को इस प्रकार समायोजित करना है कि लगा हुआ क्रॉस तार नेत्रिका लेंस के मुख्य फोकस पर आ जाए। अब दूसरे स्टेप में हमें क्या करना है कि अभिदृश्यक लेंस को उस वस्तु की तरफ कर देना है जिस वस्तु को देखना है। अर्थात अब हम अभिदृश्यक लेंस का जो मुख होता है उस वस्तु की तरफ कर देते हैं जिस वस्तु को देखना रहता है प्यारे बच्चों। और तब तक हम अभिदृश्यक लेंस और नेत्रिका लेंस को हम लोग आगे पीछे घसकाते रहते हैं, तब तक अभिदृश्यक लेंस और नेत्रिका लेंस को आगे और पीछे की तरफ घसकाते रहते हैं जब तक रखी हुई जो वस्तु है, रखी हुई जो वस्तु है उस वस्तु का प्रतिबिंब क्रॉस तार पर न बढ़ने लगे, तब तक प्यारे बच्चों हम लोग नेत्रिका लेंस और अभिदृश्यक लेंस को आगे और पीछे की तरफ क्या करते रहते हैं, व्यवस्थित करते रहते हैं। अगर जब हम लोग इस प्रकार क्या कर पाते हैं कि जब हम नेत्रिका लेंस और अभिदृश्यक लेंस को इस प्रकार समायोजित कर लेते हैं कि आ, रखी हुई वस्तु का, दूर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब क्रॉस तार पर बनने लगता है, जिसके कारण आपको प्रतिबिंब स्पष्ट रूप से क्या होता है, दिखाई पड़ने लगता है प्यारे बच्चों। अर्थात हम कह लें कि जब अभिदृश्यक लेंस से दूर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब नेत्रिका लेंस के फोकस दूरी पर बढ़ने लगे तो समझिएगा कि आपको वो प्रतिबिंब स्पष्ट रूप से क्या होगा, दिखाई पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों एक बार फिर से इसके समायोजन को समझते हैं। सबसे पहला स्टेप होता है कि नेत्रिका लेंस और अभिदृश्यक लेंस को इस प्रकार समायोजित करें कि जो क्रॉस तार होता है वो नेत्रिका लेंस के फोकस दूरी पर स्थित हो। सेकेंड स्टेप में अभिदृश्यक लेंस का मुख उस वस्तु की तरफ कर देते हैं जिस वस्तु को हमको देखना रहता है। थर्ड स्टेप में क्या होता है कि हम लोग दोनों नलियों को इस प्रकार व्यवस्थित करते हैं कि जो सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब होता है, जो दूर स्थित वस्तु का जो प्रतिबिंब होता है वो क्रॉस तार पर बनने लगे। अब क्रॉस तार पे बनने वाला जो प्रतिबिंब होगा वो स्पष्ट रूप से आपको दिखाई पड़ेगा। इस प्रकार इसका समायोजन, संरचना, बनावट सारी टॉपिक खत्म होती है। अब हम देखेंगे इसके अंदर प्रतिबिंब कैसे बनता है प्यारे बच्चों। उससे पहले आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर हम इन सारी चीजों को हटा देंगे, फिर हम बातें करेंगे प्रतिबिंब इसके अंदर कैसे बनता है। तो गाइस हम आइए बात करते हैं कि खगोलीय दूरदर्शी में प्रतिबिंब कैसे बनता है प्यारे बच्चों। खगोलीय दूरदर्शी में प्रतिबिंब कैसे बनता, तो उसके लिए सबसे पहला प्रोसेस होता है कि जो वस्तु ए बी है वो मान लेते हैं प्यारे बच्चों अनंत पर स्थित है। मान लेते हैं जो वस्तु ए बी है वो बहुत दूर स्थित है।
अब उसके तरफ हम अभिदृश्यक लेंस को कर देंगे, ठीक। अब ये माना कोई वस्तु ए बी है, अब यहां से दो प्रकाश किरणें अभिदृश्यक लेंस पे पड़ती हैं और जो ए बी वस्तु है उस ए बी वस्तु का प्रतिबिंब अभिदृश्यक लेंस से ए वन और बी वन प्राप्त होता है, जो कि अभिदृश्यक लेंस के मुख्य फोकस पर बनता है। प्यारे बच्चों एक बार फिर से मैं बोल दे रहा हूं, माना कोई वस्तु ए बी है जो कि अनंत पर स्थित है, प्यारे बच्चों इस वस्तु का प्रतिबिंब अभिदृश्यक लेंस के मुख्य फोकस ए मुख्य फोकस पर ए वन और बी वन बनता है, जो कि वास्तविक और उल्टा होता है। और ये वस्तु ए वन बी वन नेत्रिका लेंस के लिए आभासी वस्तु का कार्य करता है, जिसके कारण ए वन बी वन का प्रतिबिंब ए टू और बी टू बनता है। प्यारे बच्चों अब ध्यान से देखना, ए टू बी टू के द्वारा लेंस मानव नेत्र पे जो बना दर्शन कोण होता है बीटा, वो अल्फा की तुलना में काफी बड़ा होता है, जिस कारण दूर की स्थित वस्तु आपको स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ने लगता है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं जिससे कि आपकी सारी चीजें क्लियर हो जाए। माना कोई वस्तु ए बी है जो कि अनंत पर स्थित है, यहां से इस वस्तु का प्रतिबिंब अभिदृश्यक लेंस से, अभिदृश्यक लेंस से ए बी वस्तु का प्रतिबिंब ए वन बी वन अभिदृश्यक लेंस के मुख्य फोकस पर बनता है। प्यारे बच्चों ए वन बी वन नेत्रिका लेंस के लिए आभासी वस्तु की तरह व्यवहार करता है और ए वन बी वन का प्रतिबिंब नेत्रिका लेंस के स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी डी पर ए टू बी टू बन जाता है। प्यारे बच्चों ए टू बी टू के द्वारा बना दर्शन कोण बीटा और ए, ए और बी के द्वारा बना दर्शन कोण अल्फा की तुलना में बीटा काफी बड़ा होता है, इसलिए जो दूर की स्थित वस्तु होता है उस वस्तु का प्रतिबिंब ए टू और बी टू काफी स्पष्ट रूप से आपको दिखाई पड़ने लगता है। प्यारे बच्चों यही इस, ऐसे ही इसमें प्रतिबिंब बनता है। अब जो चीजें हमने बताया है वो चीजें आपको स्क्रीन पे लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा होगा। प्यारे बच्चों आप वहां से ये चीज नोट जरूर कर सकते हैं क्योंकि वहां पर आपको ये सारी चीजें लिख के दिखाना रहता है। अब हम बात करेंगे इसकी आवर्धन क्षमता की। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चों? आवर्धन क्षमता की। चलिए, आवर्धन क्षमता m बराबर बीटा बटे अल्फा, समीकरण नंबर एक मान लीजिए यहां तक, ठीक। अब हम वहां से बीटा और अल्फा का मान निकालेंगे और रख देंगे। तो चलिए सबसे पहले अगर हम अल्फा निकालना चाहते हैं तो अल्फा कहां बना है? ओ, देख रहे हैं ओ ए वन बी वन दिखाई पड़ रहा है, O A one B one ना। तो त्रिभुज ओ ए वन बी वन में अल्फा जो है अत्यंत सूक्ष्म कोण है अल्फा अत्यंत सूक्ष्म कोण है, तो जब प्यारे बच्चों ये सूक्ष्म कोण है तो हम कह सकते हैं जो अल्फा है वो टेन अल्फा के बराबर होगा। टेन अल्फा का फॉर्मूला होता है लंब बटे आधार। अब प्यारे बच्चों कोण के सामने वाली भुजा लंब होती है, तो लंब कौन है, ए वन और बी वन है, और आधार कौन है, आधार यहां से लेके ओ से लेके ए वन तक है, तो ओ ए वन हो गया। समीकरण नंबर इसे दो मान लेंगे, ये अल्फा का मान हो गया। इसी प्रकार बीटा से, तो बीटा कहां बना, देखो A one B one E, त्रिभुज A one B one E में जो बीटा है, चूंकि बीटा अत्यंत सूक्ष्म कोण है, बीटा क्या है प्यारे बच्चों, अत्यंत सूक्ष्म कोण है। जब बीटा अत्यंत सूक्ष्म कोण है तो जो बीटा है वो किसके बराबर हो जाएगा प्यारे बच्चों, टेन बीटा के। तो बीटा जब टेन बीटा के बराबर होगा तो भाई टेन बीटा का फॉर्मूला हम जानते हैं लंब बटे क्या होता है, आधार होता है। अब देखो कोण के सामने वाली भुजा लंब, लंब कौन है यहाँ, ए वन बी वन है। आधार कौन है, आधार है ए वन से लेके ई तक, कितना है, ए वन से लेके ई तक, ठीक। समीकरण नंबर क्या आ गया, तीन। समीकरण दो और तीन से अल्फा और बीटा का मान समीकरण एक में रख दीजिए। समीकरण दो व तीन से अल्फा व बीटा का मान, अल्फा व बीटा का मान समीकरण एक में रखने पर, तो प्यारे बच्चों समीकरण एक क्या है, ये है, तो यम बराबर बीटा का मान कितना है प्यारे बच्चों, ए वन बी वन बटे कितना है, ए वन इंटू ई। अगर हम इनको पलट दे तो ये गुणा में आ जाता है, अर्थात आ जाएगा ओ ए वन बटे ए वन बी वन, ये चीज कैंसिल हो जाएगा। अब ओ ए वन, ओ से लेके ए वन तक की दूरी एफ ओ है, यानी अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी, और जो कि दर्पण के लेंस के दाएं तरफ है तो ये धनात्मक होगी। तो प्यारे बच्चों चूंकि हम लिख सकते हैं ओ ए वन को हम एफ ओ कह रहे हैं, और जो ए वन से लेके ई तक, ए वन से लेके ई तक कितना यू है, और ये इस लेंस के बाएं तरफ है, तो बाएं तरफ की दूरी ऋणात्मक हो जाएगी। तो हम यहां लिख सकते हैं A one E equal to minus U E, ठीक। ये वैल्यू अगर यहां रख दें तो ओ ओ ए के स्थान पे भैया एफ ओ हो जाएगा और ए वन ई के स्थान पे यू ई हो जाएगा, तो माइनस एफ ओ बटे क्या आ जाएगा यू ई, ये आवर्धन क्षमता का फॉर्मूला आएगा। और वो समीकरण तीन बना था, ये समीकरण नंबर चार हो गए। अब इसी चार में हम लोग स्पेशल केस रखकर हम लोग जो है आगे हल करेंगे। तो आइए यहां पर हम स्थिति की भी बात कर लेते हैं। स्थिति की बात क्या होती है प्यारे बच्चों, जब फर्स्ट केस, फर्स्ट केस क्या होती है, जब वस्तु स्पष्ट दृष्टि की, स्पष्ट दृष्टि की, स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी डी पर बने, तो जब डी पर बनेगा तो प्यारे बच्चों जो v होता है वो v जो है किसके बराबर हो जाता है, नेत्रिका लेंस डी, जो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है डी, ठीक। और जो u है वो माइनस यू ई के बराबर हो जाएगा और जो f है वो एफ ई के बराबर हो जाएगा। तो लेंस के सूत्र से, तो लेंस के सूत्र से, लेंस के सूत्र से क्या मिल जाएगा प्यारे बच्चों, एक बटे वी, वी के स्थान पे क्या हो जाएगा माइनस डी, फिर क्या होता है एक बटे you minus एक बटे यू, यू के स्थान पे माइनस यू ई हो जाएगा बराबर एक बटे एफ, एफ के स्थान पे एफ ई, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस एक बटे माइनस डी प्लस एक बटे यू ई बराबर एक बटे एफ ई। आपको किसकी वैल्यू चाहिए, आपको तो एक बटे यू ई की वैल्यू चाहिए, तो इस चीज को उठा उधर कर दीजिए। तो इस चीज को जब आप इधर कर देंगे तो एक बटे यू ई बराबर आ जाएगा एक बटे डी, माइनस गया उधर तो प्लस हो गया एक बटे एफ ई। अब आप देखिए, अब आप इसे अगर आपको एफ ओ बटे यू ई का मान निकालना तो भी निकाल सकते हैं, या तो आप बना दीजिए समीकरण नंबर पांच, समीकरण नंबर पांच से, समीकरण पांच से हम एक बटे यू ई का मान वहां पर रख सकते हैं समीकरण चार में। तो क्या कर देंगे प्यारे बच्चों, समीकरण पांच से, समीकरण पांच से एक बटे यू ई का मान समीकरण चार में रखने पर, तो समीकरण चार क्या है, m बराबर माइनस एफ ओ गुणे एक बटे यू ई रख सकते हैं, एफ ओ गुणे यू, तब यहां से आसानी से रखेंगे। अब बताओ गुणे एक बटे यू ई का मान कितना है प्यारे बच्चों, एक बटे डी है और प्लस एक बटे एफ ई है, ठीक। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों आपकी जो आवर्धन क्षमता आती है वो ये आ जाता है, ठीक। तो आपका जो आवर्धन क्षमता है वो इस प्रकार आ जाता है। अब अगर यहां पर क्या कह रहा है भैया, ध्यान से देखिएगा, यहां पर क्या कह रहा है कि अगर हम एफ ई यहां से कॉमन ले ले प्यारे बच्चों, एफ ई यहां से कॉमन ले ले तो क्या आ जाएगा, माइनस एफ ओ बटे एफ ई। जब यहां से एफ ई कॉमन हो जाएगा तो एक बच जाएगा, एक बटे एक का मतलब एक होगा, और यहां, यहां कॉमन नहीं होगा तो यहां एक बटे एफ ई भाग हो जाएगा, तो एफ ई ऊपर चला जाएगा, तो यहां एफ ई बटे क्या आ जाएगा डी, और यहां कुछ नहीं बचा, यहां एक हो जाएगा। तो आपका यही फॉर्मूला बन जाता है लास्ट वाला प्यारे बच्चों, माइनस एफ ओ बटे एफ ई और ये एक आगे लिख रहे हैं और एफ ई बाद में बटे क्या हो जाएगा, कैपिटल डी। तो जो लास्ट वाला फार्मूला आता है ये आ जाता है एम बराबर minus F O upon F E one plus F E upon D. ये आपका फर्स्ट केस होता है। प्यारे बच्चों इसी में एक केस और आता है, जब प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। जब प्रतिबिंब क्या बन जाता है, अनंत पे बन जाता है। तो प्रतिबिंब जब अनंत पे बनता है प्यारे बच्चों, तो ये जो ये वस्तु है ए वन और बी वन, ये यहां पर बन जाता है, यानी ए वन बी वन जो है वो नेत्रिका लेंस के फोकस दूरी पे बन जाए। जब ए वन बी वन नेत्रिका लेंस के फोकस दूरी पर बनेगा तो वस्तु ए वन बी वन का प्रतिबिंब अनंत पे बन जाएगा। तो सेकंड केस की जब हम बात करते हैं प्यारे बच्चों, सेकंड केस यहां देख लेते हैं। तो जब, जब प्रतिबिंब अनंत पर बने, जब प्रतिबिंब कहां पर बनता है प्यारे बच्चों, अनंत पर। जब प्रतिबिंब अनंत पर बने, अनंत पर बनेगा, तब जो यू ई होता है वो किसके बराबर हो जाए, एफ ई के बराबर। किसके बराबर हो जाए प्यारे बच्चों, एफ ई के, यानी नेत्रिका लेंस के। तो जो ये यू ई होगा वो माइनस एफ ई होगा, अगर चिन्ह परिपाटी से देखे तो। सही है। तो गाइस जब प्रतिबिंब अनंत पे बनता है तो यूई जो होता है वो एफ ई के क्या होता है, बराबर होता है। तो अगर हम अब समीकरण चार से बात करें तो m बराबर माइनस एफ ओ और जो यूई है वही यूई के स्थान में क्या रख देंगे, एफ ई। तो ये आवर्धन क्षमता आ जाता है F O upon F E. ठीक, तो इस प्रकार प्यारे बच्चों दोनों case, first case second case और साथ में आवर्धन क्षमता का व्यंजक हम लोगों ने खगोलीय दूरदर्शी के लिए प्राप्त कर लिया। प्यारे बच्चों मैं हट जा रहा हूं, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ठीक प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको खगोलीय दूरदर्शी का जो पूरा टॉपिक है वो पूर्ण रूप से क्लियर हो गया होगा। अब हम बातें करेंगे परावर्ती दूरदर्शी की। ठीक, तो चलो हम बात करते हैं परावर्ती दूरदर्शी क्या होता है। प्यारे बच्चों परावर्ती दूरदर्शी को हम कैसग्रेन दूरदर्शी के भी नाम से जानते हैं। प्यारे बच्चों इसे हम कैसग्रेन के भी नाम से जानते हैं, तो ध्यान देना। परावर्ती दूरदर्शी एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र होता है जिसकी सहायता से दूर स्थित वस्तु के चमकीला प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं। यानी प्यारे बच्चों हम इस प्रकाशिक यंत्र की सहायता से दूर स्थित वस्तुओं का चमकीला प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए इस यंत्र का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। तो प्यारे बच्चों यही चीज लिखा गया है कि इस दूरदर्शी की सहायता से दूर स्थित किसी वस्तु का चमकीला प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं। प्यारे बच्चों इसमें खास बात क्या होती है कि इसमें अभिदृश्यक लेंस के स्थान पर, अभिदृश्यक लेंस के स्थान पे किसका उपयोग करते हैं, एक अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं प्यारे बच्चों, एक अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। क्या इतनी बात क्लियर हुई? अब हम बात करेंगे इसकी संरचना अर्थात इसकी बनावट की। किसकी बात कर लेते हैं प्यारे बच्चों? संरचना अर्थात ये बना कैसे होता है प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखना यारो, इसमें भी एक बेलन होता है। क्या होता है? एक बेलन होता है। बेलन के एक सिरे पर, बेलन के एक सिरे पर एक बड़ा सा दर्पण अभिदृश्यक के रूप में लगाया जाता है। प्यारे बच्चों, ये जो अभिदृश्यक दर्पण है ना, ये आपका अवतल दर्पण है। कौन सा दर्पण है प्यारे बच्चों? अवतल दर्पण। तो ध्यान से देखना कि इसमें एक बेलनकार पाइप होता है। बेलनकार पाइप के जो चौड़ी वाली सिरा होती है, चौड़े वाले सिरे पर एक अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, एक बड़े अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। वही चीज यहां लिखा गया कि अभिदृश्यक लेंस के स्थान पे एक अवतल दर्पण का क्या कर देते हैं हम, उपयोग कर देते हैं प्यारे बच्चों। साथ में आगे समझिए, तथा दूसरे सिरे पर एक नेत्रिका लेंस लगा होता है, दूसरे सिरे पे एक नेत्रिका लेंस लगा होता है। ठीक अभिदृश्यक दर्पण के, अभिदृश्यक दर्पण के मुख्य फोकस से पहले, जैसे मान लेते हैं प्यारे बच्चों कि इस अभिदृश्यक दर्पण का जो मुख्य फोकस होगा ये बिंदु है, तो मुख्य फोकस से पहले एक दूसरा दर्पण, एक समतल दर्पण 45 अंश के कोण पर झुका के रख दिया जाता है। यही इसकी बनावट होती है। एक बार फिर से प्यारे बच्चों, आज ऐसा हमको पढ़ना है कि दोबारा पढ़ने की जरूरत ना पड़े। क्या होता है, इसमें एक लंबी बेलन होता है, बेलन के चौड़े सिरे पर एक अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है जो कि काफी बड़ा होता है, जिसे हम अभिदृश्यक दर्पण कहते हैं प्यारे बच्चों। तथा दूसरे सिरे पे एक नेत्रिका लेंस का उपयोग करते हैं और अभिदृश्यक दर्पण के मुख्य फोकस से ठीक पहले, मुख्य फोकस से ठीक पहले 45 अंश के कोण पे झुकाकर, 45 अंश के कोण पर झुकाकर एक समतल दर्पण का उपयोग कर देते हैं। यही है इसकी संरचना और यही है इसकी बनावट। अब इससे प्रतिबिंब कैसे बनता है, अब हम उसको समझने के लिए इस डायग्राम को मिटाकर दूसरी डायग्राम बनाएंगे प्यारे बच्चों। तब तक आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब कैसे होता है प्रतिबिंब, कैसे चमकीला बनता है, उसको समझने के लिए हम लोग चलते हैं प्यारे बच्चों एक डायग्राम और बना लेते हैं। दूरदर्शी द्वारा, परावर्ती दूरदर्शी द्वारा प्रतिबिंब किस प्रकार बनता है उसको समझने के लिए हम लोगों ने एक डायग्राम बनाया है प्यारे बच्चों। जो आपने वहां पर संरचना और बनावट में चीजें बनाई थी उन्हीं चीज को अलग किया गया। आप वहां एक अभिदृश्यक दर्पण का उपयोग किए थे जो अवतल दर्पण का होता है, जो कि ये एम वन का काम कर रहा है। एक अन्य दर्पण था जो समतल दर्पण था, जिसे हम लोग 45 अंश के डिग्री पर मोड़ कर रखे थे, वो आपका ये दूसरा दर्पण हो गया। एक नेत्रिका लेंस थी जो कि ये नेत्रिका लेंस हो गया। अब प्यारे बच्चों शुरुआत करते हैं कि हम अब इस दूरदर्शी की सहायता से हम कैसे देखते हैं। तो सबसे पहला स्टेप होता है, स्टेप वन हम समझेंगे कि परावर्ती दूरदर्शी की सहायता से जिस वस्तु को देखना रहता है उस वस्तु की तरफ, उस वस्तु की तरफ अभिदृश्यक दर्पण का, अभिदृश्यक दर्पण का द्वारक उस वस्तु की तरफ कर देते हैं। अर्थात परावर्ती दूरदर्शी में लगे हुए अभिदृश्यक दर्पण का द्वारक उस वस्तु की तरफ कर देते हैं जिस वस्तु को देखना रहता है। जैसे यहां कोई वस्तु ए बी है तो इसे हमें देखना है तो अभिदृश्यक दर्पण का द्वारक इधर की तरफ कर देंगे। अब ए बी से आने वाली दो, अ, प्रकाश किरणें, ए बी से चलने वाली प्रकाश किरणें अभिदृश्यक दर्पण से परावर्तित होकर, अभिदृश्यक दर्पण से परावर्तित होकर ये सभी प्रकाश किरणें अभिदृश्यक दर्पण के मुख्य फोकस पर केंद्रित होना चाहती हैं। एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूं, एबी से निकलने वाली सभी प्रकाश किरणें अभिदृश्यक दर्पण से परावर्तित होने के पश्चात अभिदृश्यक दर्पण के मुख्य फोकस पर क्या हो, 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 अभिदृश्यक दर्पण के मुख्य फोकस पर केंद्रित होना चाहती है। परंतु उससे पहले एक हम समतल दर्पण का उपयोग किए रहते हैं और समतल दर्पण से ये सभी प्रकाश किरणें परावर्तित होकर, परावर्तित होकर वास्तविक प्रतिबिंब, वास्तविक व उल्टा प्रतिबिंब ए वन और बी वन बना देता है। और ये ए वन बी वन नेत्रिका लेंस के लिए आभासी वस्तु का कार्य करता है, जिसके कारण ए वन बी वन का जो प्रतिबिंब होता है वो ए टू बी टू बनता है, जो कि आभासी होता है और क्या होता है प्यारे बच्चों, सीधा बनता है। एक बार मैं फिर से पुनः रिपीट कर रहा हूं, परावर्ती दूरदर्शी में लगे हुए अभिदृश्यक दर्पण का द्वारक उस वस्तु की तरफ कर देते हैं जिसे वस्तु को देखना रहता है, जिस वस्तु को देखना रहता है। वस्तु से आने वाली जो प्रकाश किरणें होती है वो अभिदृश्यक दर्पण से परावर्तित होने के पश्चात अभिदृश्यक दर्पण के मुख्य फोकस पर केंद्रित होना चाहती है। परंतु प्यारे बच्चों, उस मुख्य फोकस से पहले ही हम एक समतल दर्पण का उपयोग कर देते हैं। समतल दर्पण से ये प्रकाश किरणें परावर्तित होकर ए वन बी वन पर प्रतिच्छेदित हो जाती हैं और ए वन बी वन इस प्रकार ए बी वस्तु का प्रतिबिंब ए वन बी वन प्राप्त हो जाता है, जो कि वास्तविक होता है और उल्टा होता है प्यारे बच्चों। और ये ए वन बी वन वस्तु नेत्रिका लेंस के लिए आभासी वस्तु का कार्य करता है और इस वस्तु का आभासी प्रतिबिंब ए टू बी टू बनता है, जो कि सीधा होता है और जो कि क्या होता है प्यारे बच्चों, बड़ा बनता है। तो इस प्रकार प्रतिबिंब इसमें बनता है। ये सारी जो प्रोसेस मैंने बताया वो आपको स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, आप वहां से नोट कर सकते हैं प्यारे बच्चों। अब हम बात करेंगे इसके आवर्धन क्षमता की। तो जैसा हमने व्यंजक इससे पिछले वाले दूरदर्शी में प्राप्त किया था, वही आवर्धन क्षमता यहां पर भी होने वाला है प्यारे बच्चों। आइए ध्यान से देखते हैं। तो आवर्धन क्षमता, तो जब इसमें केस क्या था, पहला आया था प्यारे बच्चों, जब प्रतिबिंब, जब प्रतिबिंब अस्पष्ट दृष्टि की, न्यूनतम दूरी डी पर बने, कहां पर बने प्यारे बच्चों? न्यूनतम दूरी डी पर बनता है। तब के लिए जो आवर्धन क्षमता आया था m equal to F O upon F E, फिर कितना था one plus F E upon D. ये था तब के लिए जब प्रतिबिंब कहां पर बनता था प्यारे बच्चों? स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी डी पर बनता था। और जब प्रतिबिंब कहां बनता था? जब प्रतिबिंब अनंत पर बनता था। कहां पर बनता था प्यारे बच्चों? जब प्रतिबिंब अनंत पर बनता था। कहां पर बनता था? अनंत पर बनता था। तब क्या होता था? अनंत पर बनता था तब आवर्धन क्षमता क्या होती थी? M equal to minus F O बटे एफ ई। इस प्रकार प्यारे बच्चों इसकी आवर्धन क्षमता का व्यंजक भी हो जाता है। ध्यान से देखना कि जो परावर्ती दूरदर्शी होती है उसके सहायता से जब हम किसी वस्तु को देखते हैं तो वस्तु में वर्ण विपथन का दोष नहीं होता, मतलब ये खुद ही वहां पर अलग-अलग रंग करके ये दिखा देता है प्यारे बच्चों। हम लोग आसानी से देख सकते हैं कि वस्तु किस रंग का है, ठीक। तो इस बात को ध्यान देना प्यारे बच्चों, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उम्मीद है कि आज हमने दूरदर्शी, परावर्ती दूरदर्शी और अपवर्ती दूरदर्शी पूर्ण रूप से पढ़ लिया प्यारे बच्चों। आप दोनों हेडिंगों को जबरदस्त तैयार कीजिएगा क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम में दोनों दूरदर्शी में से कोई भी एक पूछ सकता है और पूछेगा प्यारे बच्चों पांच नंबर का पूछता है, तो ध्यान देना प्यारे बच्चों। हमने आपके लिए पढ़ा, आपके लिए और सभी बच्चों के लिए प्यारे बच्चों हमने सब कुछ पढ़ा दिया है। उम्मीद है आपको कहीं भी कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर किसी भी प्रकार का डाउट रह गया होगा तो कमेंट सेशन में प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you all dear student.